हेलो गाईज आपका स्वगल करता हूं आज की नई वीडियो में तो गाईज इस जो सेट दिख रहे हैं मेरे आथ में ओपो ए-31 तो गाईज इसमें आज आपको बताऊंगा कि फिंगर प्रिंट पासवर्ट कैसे लगाया जाता है ओके गाईज तो गाईज इस चैनल पर पहले बारा है तो चैनल को लाइक एंसे सब्सक्राइब करना ना भूलेगा तो चलिए गाईज आगे बढ़ते हैं में आपको बताने वाद तक कि फिंगर प्रिंट पासवर्ट कैसे लगाया जाता है ओके गाईज तो देखिए क्या करना हुआ यहां से आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है तो गाईज सेटिंग को ओपन करने वाद देखिए क्या करना हुआ आपको यहां पर फिंगर प्रिंट एंड पासवर्ट का उप्शन आ रहा है तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है यह से ओके तो देखिए देख सकते हैं मैंने आपको फिंगर प्रिंट के बारें बता रहा था तो आप देख सकते हैं यहां पर यह देखिए फिंगर प्रिंट नो add it यानि कि आपने edit नहीं कर रखा यानि कि आपना thumb नहीं लगा रखा देखिए याँ पर add our finger print तो देखिए मैं जो है finger print लगा लगा यता उ उसमें पीछे होता देख सकते हैं यह देखिये इसमें मैं लगा देता हूं यह देखिए जो मैंने पैटन लगा रखा था यहां पर जो है मैं डाल देता हूँ पहले एक, दो, तीन, चार, पांच, छे ओके, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे सुरी माफ करियेगा, तौरा गल्द दिल गया है देखिए दोबार आता है, एक, दो देखिए मैं दुवारा डाल देता हूँ यहां से यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे ओके इसके बाद दुवारा वह भी इतने मारा एक दो तीन चार पांच छे तो देखिए मैं दाल दिया है यहां पे और उसके बाद देख सकते हैं पीछे इदर फिंगर पिंट आया तो इस पर मैं आपको डाल देता हूँ यह देखिए यह देखिए यह देख सकते हैं आप ओके यह देख सकते हैं आप देखिए यहाँ पर यह देखिए यह देखिए जब तक finger pin पूरे नहीं होते है तो यह देखिए इस पर आपको connecting पर आपको click कर लेना है यहां से उसके बाद दवार अपना finger लगा देना है यहां से देखिए यह देखिए जो मैं है आप देख सकते हैं जो मेरे finger यहां पर पूरे लग चुके हैं उसके बाद देखे दुबारा करनेक्टिंग का उप्शन आ है तो उसमें मैं किलिक कर लेता हूं यहां से ओके तो देख सकते हैं जो आपको एक फिंगर देख सकते हैं यहां पर एड़ हो चुका है otherwise जो है आप यहां से एक फिंगर जो है यानि कि दुबारा से एक फिंगर एड़ कर सकते हो तो इस पर आपको जाना होगा एड़ फिंगर पे तो यहां पर आपको दिख सकता है यहां पर दो फिंगर जो हो जाएंगे आज की वीडियो पस इतना ही तब तक के लिए नमस्कार